Hello friends, welcome to my channel My Paradise. Friends, आज मैं आपको जो प्लांट दिखाने जा रही हूँ इसे Heliconia या Lobster claw कहते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत flowering plant है। इसको मैंने कब और कैसे लगाया था इस वीडियो में पूरी अपडेट शेयर करूँगी आपके साथ, और इसमें कैसा फ्लावर आता है यह भी दिखाऊँगी। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, ये बल्ब मैंने मार्च में लगाए थे, ये तीन बल्ब लगाए थे और ये प्लांट rhizome से होता है। आफ्टर टू मंथ्स ये इतने बड़े हो गए हैं, देखिए काफ़ी बड़े हो गए हैं। अब इसे पाँच महीने हो गए हैं, ये अगस्त की वीडियो है और इसमें काफ़ी स्पाइक्स निकल आई हैं। इसके राइजोम्स मल्टीप्लाई होते रहते हैं। यह एक perennial प्लांट है और यह ट्रॉपिकल रीजन का प्लांट है। इसे हम ग्राउंड में या पॉट में भी लगा सकते हैं। यह मैंने 14 इंच के पॉट में लगाया हुआ है। इसकी सॉइल मॉइस्ट रहनी चाहिए। अगर ज़मीन में लगाया है तो ज़्यादा पानी ना डालें, फंगस का अटैक हो जाता है। और इसकी बहुत वैरायटी होती है। फ्रेंड्स, इसका नेटिव प्लेस साउथ अमेरिका है। इस प्लांट को मॉर्निंग की चार पाँच घंटे की सनलाइट ज़रूर चाहिए। वैसे ये पार्शियल शेड में भी हो जाता है। इसकी लीव्स देखने में बहुत खूबसूरत होती हैं। देखिए कितनी खूब सुंदर है ये। इसे वार्म एंड ह्यूमिड कंडीशन पसंद है। पानी कम मिलने से लीव्स येलो एंड ब्राउन हो जाती हैं। देखिए मल्टीप्लाई होकर कितनी ब्रांचेस निकल आई हैं। इसमें सेवन एट स्पाइक्स हैं। इसकी सॉइल वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। आप इसमें समर में पानी सुबह शाम दें। इसमें बहुत ही खूबसूरत फ्लावर निकलते हैं। एक बार जब फ्लावर निकलता है तो वो जनवरी तक बना रहता है। मेरा प्लांट अभी बहुत छोटा है तो इसमें अभी फ्लावर नहीं आएंगे। जब ये प्लांट थ्री टू फाइव ईयर्स का हो जाता है तब ये फ्लावरिंग करता है। मैं आपको अपनी दीदी के गार्डन में लेकर चलती हूँ, जहाँ इसमें बहुत ही सुंदर फ्लावर निकल कर आए हैं। ये देखिए, ये मेरी दीदी का गार्डन है और इसमें फ्लावर निकल आए हैं। ये बहुत टॉल है और कितने खूबसूरत फ्लावर हैं इसमें। ये बंचेस में निकलते हैं और ये नीचे की तरफ हैंग कर रहे हैं। कुछ वैरायटी में ये अपसाइड भी निकलते हैं। ये देखने में काफ़ी हार्ड होते हैं और ये फ्लावर जो है ब्रैक्ट से यानी कि पत्ती के बेस से निकलते हैं।
देखिए कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं ये। ये फ्लावर रेड, पिंक और ऑरेंज कलर में होते हैं और ये जनवरी तक बने रहते हैं। बहुत कम फ्लावर ऐसे होते हैं जो कि इतने लंबे समय तक बने रहते हैं। कोल्ड वेदर में ये श्रेड हो जाते हैं, तब इन्हें कट कर दें। और ये फ्लावर हमिंग बर्ड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, वो इनके पॉलिनेशन में हेल्प करती हैं। और देखने में ये प्लांट बिल्कुल केले के पेड़ जैसा दिखता है। इसकी हाइट 15 फीट तक चली जाती है। इनकी बड़ी लीव्स जो है हमिंग बर्ड को छुपने के लिए उनकी पसंदीदा जगह होती है। तेज़ हवा चलने से जो है इसकी लीव्स डैमेज हो जाती हैं। पेस्ट की बात करें तो इन्हें फंगल इन्फेक्शन से बचाना चाहिए। फंगल इन्फेक्शन होने पर लीव्स कर्ल होने लगती हैं और इसकी प्रूनिंग भी करते रहना चाहिए। इसकी फ्लावर स्टॉक एक ही बार ब्लूम करती है। यह सीडो स्टेम होता है और लीफ के पिट्यूल से बनता है। एक स्टेम से एक बार एक ही फ्लावर निकलता है। जब फ्लावर सूख जाए तो इसे कट कर देना चाहिए और जो भी येलो लीव्स या डेड लीव्स हैं उन्हें भी आप रिमूव करते रहें। समर में इसकी ग्रोथ फास्ट होती है। समर इनका ग्रोइंग पीरियड होता है। फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसके लिए स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र बेस्ट होता है। इसके लिए आप इसे एन पी के दे सकते हैं। लीफ मोल्ड भी बेटर ऑप्शन है। और जब ये फ्लावरिंग टाइम होता है तब बोन मिल दें। फर्टिलाइज़र का देने का जो है बेस्ट टाइम स्प्रिंग सीज़न होता है, जैसे मार्च और सितंबर में आप फर्टिलाइज कर सकते हैं। पानी इसमें तभी दें जब सॉइल ड्राई हो जाए। ओवर वाटरिंग से बचें क्योंकि ओवर वाटरिंग होने से इसमें फंगस का खतरा रहता है। इसका प्रोपोगेशन कैसे करते हैं? यह rhizome से होता है। सो rhizome को कट करके पीसेस लगा सकते हैं। इनमें आई होती है और वहीं से न्यू प्लांट ग्रो करता है। इनमें फ्रूट्स भी बनते हैं। जब ये पक जाते हैं तो ये ब्लू कलर के हो जाते हैं। इनमें एक से तीन सीड्स होते हैं। ये बहुत हार्ड होते हैं। इन्हें लगाने पर ये एक साल का टाइम लेते हैं जर्मिनेट होने पर, इसलिए आसान तरीका जो है वो rhizome से लगाने का ही है। इसमें टू मंथ्स में स्प्राउट्स निकल आते हैं और rhizome लगाकर पॉट को शेड में ही रखें जब तक कि स्प्राउट्स नहीं आते और बाद में इसको धूप में रखें। समर में इसमें मल्चिंग भी करते रहें और ठंड के मौसम में इसे फ्रॉस्ट से बचा कर रखें। तो फ्रेंड्स, मैंने इस प्लांट के बारे में आपको ऑलमोस्ट सब कुछ बता दिया है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.